फ्रेंड्स, इस में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। फ्रेंड्स, जैसा कि atal bimit vyakti kalyan yojana के तहत बेरोजगार कर्मचारियों को मैक्सिमम 3 मंथ की सैलरी esic के तरफ से दी जाती है। इसे आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, पूरे प्रोसेस के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। यदि आप भी जाना चाहते हैं और लाभ उठाना चाहते हैं तो कृपया इस वीडियो में बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहें, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है।
फ्रेंड्स इसके लिए
सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है किसी भी ब्राउजर में, और उसके बाद यहाँ पे esic सर्च करना है। esic सर्च करते ही अगला इंटरफेस कुछ इस टाइप से ओपन होकर के आ जाएगा। रिलेटेड और सारी वेबसाइटें भी यहाँ पे आपको यहाँ पे W W W dot E S I C dot N I C dot in पे जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा esic की ऑफिशियल पोर्टल ओपन होकर के आ चुका है। अब आपको यहाँ पे सर्विसेज पे जाना है। सर्विसेज पे देखिए यहाँ पे आपको आवाज़ भी सुनाई देगी, या ये लेटेस्ट फीचर है esic का, पहले ऐसा नहीं था लेकिन काफ़ी दिनों से यहाँ पे देखने को मिल रहा है, करीब 5-6 महीने से। तो अब यहाँ पे एम्प्लॉइज का पोर्टल दिख जाएगा और यहाँ पे एम्प्लॉयर्स का और जनरल यहाँ पे दिख जाएगा, ग्रीवेंस का दिख जाएगा। तो अभी देखिए यहाँ पे आप एम्प्लॉइज हैं तो एम्प्लॉइज पे जाएंगे तो अब एम्प्लॉइज पे भी 3 टाइप के पोर्टल हैं। तो यहाँ पे आईपी पोर्टल पे आपको जाना है। जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे ओके कर दीजिएगा, ये नेक्स्ट दूसरे पेज पे ये ओपन होकर के आ जाएगी वेबसाइट। अब यहाँ पे आपको अपना यूजर लॉगिन एंटर करना है और कैप्चा एंटर करना है, जो भी ये कैप्चा दिख रहा है, उसके बाद लॉगिन।
फ्रेंड्स यहाँ कर देना है।
यहाँ पे मैं कई बार बताता हूँ esic के बारे में जब भी वीडियो बनाता हूँ कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा मिस्टेक है, चेंज करने की ज़रूरत है। आप लोग यदि सहमत हैं तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिए कि esic डिपार्टमेंट तक जा सके, क्योंकि यहाँ पे अगर किसी का ये यूजर आईडी है यानी कि esic नंबर पता है तो यहाँ पे किसी का भी esic नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे आप कैप्चा एंटर करते हो तो लॉगिन हो जाते हो, कुछ भी छेड़छाड़ कर सकते हो, जो कि आगे सिक्योरिटी पर्पज के हिसाब से बहुत ही अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे कम से कम पासवर्ड का या पी वगैरह का सुविधा esic को रखना चाहिए।
या फिर सुविधा
तो आप लोग यदि सहमत हैं तो इस चीज़ को शेयर करके esic तक पहुँचा सकते हैं। यहाँ पे हमने अपना ESI नंबर कैप्चा एंटर कर लिया, यहाँ से लॉगिन कर। फ्रेंड्स अगला इंटरफेस कुछ इस टाइप से ओपन होकर आ जाएगा आप सामने। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एम्प्लॉइज सेक्शन में सबसे नीचे की साइड दिख रहा है atal bimit vyakti kalyan yojana claim creation का ऑप्शन दिख रहा है, न्यू करके भी फ्लैश हो रहा है, आप इस पे सेलेक्ट कर दें। फ्रेंड्स अगला इंटरफेस कुछ इस टाइप से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका इंश्योरेंस नंबर वगैरह सब कुछ दिख जाएगा, जो भी डेट ऑफ बर्थ वगैरह है सब डिटेल आपका दिख जाएगा, नेम, जेंडर। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फ्रॉम का ऑप्शन आएगा, फ्रॉम और उसके बाद डेट, तो ये इसमें आपको एंटर कर लेना है। देखिए 1 महीने से लेकर के 3 महीने तक का डेट यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। उस टाइम जब भी आप बेरोजगार हैं उस टाइम का डेट यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो अभी आपको मैं सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। मान लीजिए कि ये एक जून से, 1 जून से आप करना चाहते हैं तो 1 जून यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। 30 जून तक करना चाहते हैं 30 जून तक कर लीजिए। देखिए 90 दिन से ज़्यादा आप नहीं कर सकते हैं। तो अब यानी 3 महीने, अब यहाँ पे चलिए मैं जून कर लेता हूँ, जून थर्टी। तो देखिए आप यदि अप्लाई किए हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा, अगर आपने नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे तीस तारीख सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद जैसे ही आप सबमिट करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे यदि आप एलिजिबल होंगे तो एलिजिबल आ जाएगा और नॉट एलिजिबल होंगे तो नॉट एलिजिबल आ जाएगा और उसका रीज़न भी लिखा हुआ आ जाएगा। हालांकि इन एम्प्लॉय के केस में इन्होंने ऑलरेडी इस ड्यूरेशन पीरियड में यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है benefit claim is in process approval for the same period. Same period के लिए इन्होंने अप्लाई कर दिया है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे तो यहाँ पे नॉट एलिजिबल का मैसेज आ जाएगा। अब फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट, फ्रेंड्स अगला इंटरफेस कुछ इस टाइप से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि आप एलिजिबल होंगे तो आपका यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएटेड हो जाएगा आपका जो भी क्लेम है और उसका जो भी ड्यूरेशन है, जो भी फिल किया है वो भी यहाँ पे दिख जाएगा। बाकी ऊपर यहाँ पे हाईलाइट होकर के भी आ जाएगा आपका कितने दिन का आपने किया हुआ है यहाँ पे क्लेम। और अब यहाँ से इनको यहाँ पे नीचे की साइड इनकी लिस्ट दिख रही है जितनी भी आपने किया हुआ है। तो ये जो भी एम्प्लॉय है इन्होंने तीस तीस दिन का यहाँ पे दो बार किया हुआ है, तो यहाँ पे टोटल जोड़ के साठ दिन हो गया है। अगर तीन आपने करते हैं, आप करते हैं तो नब्बे दिन का हो जाएगा। तो फिलहाल में इन्होंने यहाँ पे साठ दिन का ही किया हुआ है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। और अब तो एडिशनल benifit भी मिल रहा है इस टाइम covid-19 के दौरान, तो आप अगर लाभ उठाना चाहते हैं तो उठा सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे जब जैसे ही आप क्लिक here करेंगे तो आपका जो पीडीएफ फाइल है वो आपके मोबाइल फ़ोन या फिर लैपटॉप में डाउनलोड हो जाएगा, उसको ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पीडीएफ ऑटोमेटिक जनरेट होकर के आ जाएगा, आपके नाम से ही आएगा। देखिए इसकी कोई लिंक मैं नहीं दे पाऊंगा क्योंकि ये ऑटोमेटिक आपके ही अकाउंट से, जो esic का अकाउंट है उससे जनरेट होगा। आप देख सकते हैं आपकी जो क्लेम आईडी है वो दिख जाएगी, कहाँ का ब्रांच वगैरह है वो दिख जाएगा। और ये फॉर्म नंबर ए बी वन है। अब क्लेम फॉर आप किसने, किसके लिए आपने क्लेम किया हुआ है वो भी दिख जाएगा। तो यहाँ पे पेमेंट अंडर atal bimit vyakti kalyan yojana के तहत आपने किया हुआ है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीस रुपये के स्टम्प के साथ आपको नोटराइज करना पड़ेगा, जो कि esic branch में जमा करने से पहले आपको यहाँ पे करना पड़ेगा और साथ में जमा करना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे I am जो भी आपका नाम है वो दिख जाएगा। उसके बाद इंश्योरेंस नंबर जो भी अनएम्प्लॉयमेंट है इस टाइम पे वो दिख जाएगा, सब पीरियड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे की साइड आप आएंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा आपका बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे लिखना है और आपका जो भी बैंक का ब्रांच है उसका नेम और एड्रेस क्या है वो सब कुछ यहाँ पे मेंशन करना है। आपको हाथ से ये सब मेंशन करना है, भरना है, खुद से ही भरना है। उसके बाद अकाउंट होल्डर का नेम दिख जाएगा और उसके बाद आईएफएससी कोड यहाँ पे, यहाँ पे फिल करना है। देखिए जो अकाउंट होल्डर का नेम है वो तो ऑटोमेटिक यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि आपका ही होना चाहिए, बैंक अकाउंट नंबर किसी और का बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं और नेम बिल्कुल मैच करना चाहिए जो भी यहाँ पे नेम है। उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड लिख देंगे, कैंसिल चेक्ड आपको यहाँ पे, अ, अटैच करना है इसके साथ, फॉर्म के साथ। उस पॉइंट्स को हम ध्यान से जान लेते हैं कि ये पॉइंट्स क्या।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं I further also declare that, यहाँ पे आप तुरंत के तुरंत अभी डिक्लेयर भी कर रहे हैं इस फॉर्म को भरते समय कि यहाँ पे आपके द्वारा ये जो भी जानकारी है वो बिल्कुल आप पढ़ रहे हैं और उसके अंडर में ही आते हैं। तो जानकारी को देख लेते हैं। जो पहला पॉइंट्स है आप पढ़ सकते हैं इसको इंग्लिश में भी, मैं इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता देता हूँ। इसका मतलब ये है कि मैंने उपरोक्त अवधि के दौरान कोई लाभकारी रोजगार नहीं लिया है। अब उसके बाद ऐसे ही दूसरा भी हम देख लेते हैं, दूसरे में क्या है। देखिए ये चीज़ जानना जरूरी है, अगर ये नहीं जानेंगे और ऐसे अप्लाई कर देंगे तो भारी पड़ सकता है। दूसरा है, इसका भी मतलब हम जान लेते हैं कि क्या है। तो दूसरे का डिक्लेरेशन है ये है कि मैं किसी भी अन्य अधिनियम के प्रावधानों के तहत स्वीकार्य किसी भी अन्य सामान का लाभ प्राप्ति में नहीं हूँ। उसके बाद जो तीसरा है उसको भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। जो तीसरा पॉइंट है ये है आपका, मैंने दावे की अवधि के दौरान अधीक्षण की आयु प्राप्त नहीं की है। चौथा जो ऑप्शन है ये भी हम देख लेते हैं, चौथे में क्या है आपको। तो चौथे में ये है कि मुझे ESIC अधिनियम की धारा चौरासी के तहत दोषी नहीं ठहराया गया है। उसके बाद यहाँ पे पांचवा है, पांचवें ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि आपको डिक्लेयर ये कर रहे हैं कि मेरी जो रोजगार है किसी भी दुराचार या फिर किसी अन्य सज़ा के तहत नहीं किया हुआ है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी पनिशमेंट आपको मिला हो और उसकी वजह से आपकी जॉब चली गई हो, या फिर आप खुद से भी यहाँ पे रिटायरमेंट न लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे अनुशासनात्मक कार्रवाई के तहत रोजगार से नहीं निकाला गया है। और यहाँ सातवां और लास्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो भी हम जान लें। यदि मैं इस अवधि के दौरान रोजगार का लाभ लेने के पात्र नहीं हूँ फिर भी लेता हूँ तो ESIC की तरफ से जो मांग किया गया राशि होगा उसे पूरा चुकाने का यहाँ पे प्रावधान रखता हूँ, वो चुकाने के लिए तैयार हूँ। अब आप जब भी आप इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे उसका डेट आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पे 27 तारीख यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे दावेदार का सिग्नेचर, थंब, इंप्रेशन कुछ भी चलेगा। आप अगर सिग्नेचर नहीं करते तो थंब भी लगा सकते हैं, और अगर दोनों लगाना चाहें दोनों कर सकते हैं। वैसे तो आप दोनों में से केवल एक ही कीजिए। उसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल करना है, करेंट बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे देना है। उसके बाद उसके बाद फ्रेंड्स अगला फॉर्म जो है आपका ए बी टू है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो है कि फिल किया जाएगा आपके एम्प्लॉयर के द्वारा, लास्ट एम्प्लॉयर जो भी था तो उसको एक बार आप दिखा दीजिए, जो जो भी उसके पॉइंट्स हैं वो भर देंगे। यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह करने का भी ऑप्शन है वो यहाँ पे अथोराइज कर देंगे। उसके बाद जो लास्ट है वो आपको देखने को मिल रहा है, कि यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है इसके बारे में। तो कि इंस्ट्रक्शन के बारे में तो मैंने ऑलरेडी कल एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ था, वो वीडियो आप जा कर के देख सकते हैं। हालांकि इस टाइम रिलीफ का टाइम है, covid-19 का टाइम है, तो कुछ नियमों में यहाँ पे बदलाव किए गए हैं। वो सारे नियमों का जो भी डिटेल वीडियो मैंने कल ही अपलोड किया हुआ था, आप चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope कि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। इससे रिलेटेड और ज़्यादा वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। और इस प्रोसेस में अभी भी कोई भी परेशानी आ रही है आपको तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, उसका रिप्लाई मैं जल्द से जल्द देने का प्रयास करूंगा। इसी के साथ फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।